हाय एवरीवन, तो आप भी YouTube channel start करना चाहते हो या तो फिर बहुत सारे वीडियो देख लिए लेकिन कहीं से भी कंक्लूजन नहीं मिल रहा है ना, तो I totally understand your situation because इससे मैं भी गुजर चुकी हूँ बहुत टाइम पहले कि मैंने बहुत सारे YouTube चैनल लाइक ऐसे पागलों की तरह ढूँढने लगे थे कि इससे कहाँ से क्या मिल जाए, कुछ सीखने को मिल जाए तो बहुत ही अच्छा रहेगा। लेकिन बहुत थोड़ी थोड़े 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 जो पार्टीशन है उसको कलेक्ट करके मैंने सब कुछ सीखा है। तो आज मैं आपके लिए इस वीडियो में A to Z beginner kit लेके आई हूँ youtube के लिए कि अगर आपको एक youtube चैनल स्टार्ट करना है ना तो उसके लिए आपको कौन से कौन से गैजेट्स चाहिए, कौन सी कौन सी स्किल ऐड करनी पड़ेगी, उसी के साथ साथ एक सबसे बोनस टिप कि आपको फ्री के जो सॉफ्टवेयर्स है वो कहाँ से मिलेंगे, और उसी के साथ साथ चौथी चीज़ कि उसको एक वे में कैसे लाना है और उस पर काम कैसे करना है। जो मेन ट्रिक है ना वो हम सबसे लास्ट में मैं आपके साथ शेयर करूंगी। वीडियो को एंड तक ज़रूर से देखना। I hope कि आपकी जो ज़रूरतों की जो सारी चीज़ें हैं जो कि बिगिनर लेवल पे आपको चाहिए वो सारी चीज़ें आपको इसमें कंप्लीट बंडल पैक मिलने वाला है। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। जैसे कि मैंने आपको बताया ना कि हम आज बिगिनर फ्रेंडली किट बना रहे हैं, तो उसमें सबसे पहले ना अगर आप YouTube स्टार्ट कर रहे हो, सबसे पहले अगर आपका बेस है, जब तक आपके 2000 या 3000 या मोनेटाइजेशन स्टार्ट नहीं हो जाता तब तक की जो जर्नी है ना वो काफ़ी ज़्यादा स्ट्रेसफुल रहने वाली है। अगर आपके अंदर पेशेंस नहीं है तो ये चीज़ को स्टार्ट ही मत करो, क्योंकि धीरे धीरे आप उससे फ्रस्ट्रेट होने लगोगे और जब भी इंसान फ्रस्ट्रेट होता है ना तो उस चीज़ को छोड़ के वो दूसरों पे फोकस करता है। तो मस्ट आप फोकस हटाओ मत अपना, और उसी के साथ साथ ना स्ट्रेस थोड़ा कम लो। हर एक की चीज़ में हर एक का टाइम होता है, वो अपने टाइम पे उसका काम हो ही जाता है। आपका फ़ोन जो है जो कि हर एक के पास होता है वो सबसे बेस्ट चीज़ है, क्योंकि अगर आप कैमरे में इन्वेस्ट करते हो ना, सच बताओ आज तक मैं कैमरा यूज़ नहीं करती हूँ। मेरे पास दो कैमराज है लेकिन मैं कभी उसको यूज़ नहीं करती हूँ। अभी तक मैंने ऑलरेडी छः कैमरा youtube के रीज़न की वजह से चेंज कर चुकी हूँ मैं, लेकिन आज तक मैंने उसको निकाल के वीडियो नहीं बनाया है कभी भी। है पड़ा है लेकिन मैंने कभी निकाला नहीं है। तो मस्ट स्टार्टिंग के बेसिस पे आप कभी भी पैसे इतने स्पेंड मत करो इक्विपमेंट में कि आप कब एक टाइम ऐसा आ जाएगा आपका ना कि बस अब मुझे नहीं करना है, लाइक like, बस मेरे पैसे ही वेस्ट हो रहे हैं, मुझे नहीं करना है। ऐसे कोई फैंसी बैकग्राउंड पे मत जाओ, कुछ भी मत जाओ। मेरे घर है पीछे पूरा मैस पड़ा हुआ है, वहाँ पे दवाइयाँ पड़ी है, पानी का बोतल आधा पड़ा है, क्या हुआ आपके घर पे? क्या हमेशा परफेक्ट होता है क्या पिक्चर परफेक्ट? मेरे घर पे नहीं होता है। अगर होता है ना तो मस्त टिप देना कि घर को कैसे क्लीन किया जाए। तो <laughs> ऐसी छोटी छोटी चीज़ें घर में हमेशा रहती है। तो पिक्चर परफेक्ट स्क्रीन आपको कभी नहीं मिलेगी। अगर आपको चाहिए तो आप वहाँ पे ग्रीन स्क्रीन का यूज़ अच्छे से कर लो। अभी सबसे पहले फ़ोन का यूज़ तो कर लिया हमने, उसमें सबसे स्टार्टिंग की बात है आपको आपकी नीश चूज़ करनी है। ये नीश नीश का रट्टा लगा के ना जो हमारे गुरुजी है youtube के, वो हमें पूरा पागल बना देते हैं, आपकी नीश को पकड़ के चलो, ये चलो, वो चलो। भाई साहब अगर आपकी नीश पे आपने वन थाउजेंड भी वीडियो बना लिए ना तो मतलब आपकी गंगा पार है, लेकिन वो वन थाउजेंड बनाते बनाते ना आपका दिमाग का जो दही हो जाएगा ना वो आपको समझ में नहीं आएगा। वो वन थाउजेंड वीडियो बनाते बनाते ना आपका जो पेशेंस है ना वो हट जाएगा। तो मैं सजेस्ट करूँगी कि आप ना थोड़े से अपने जो नीश है ना उसको थोड़ा सा चेंज करते रहो। ऐसे नहीं कि आपको नीश को छोड़ के कम्प्लीटली वीडियो बनाना है, लेकिन नीश को रहते हुए थोड़ी सी आप अपनी पर्सनल इन्फॉर्मेशन दो, जैसे कि बीच में एक व्लॉग ला दो या तो फिर ऐसे ही कुछ एंटरटेनमेंट वीडियो ला दो, या आप जहाँ पे भी रह रहे हो वहाँ का थोड़ा सा कुछ नज़ारा दे दो। ये मस्ट है कि पब्लिक को हमेशा कुछ नया चाहिए, एक ना एक चीज़ देख देख के ना पब्लिक बोर हो जाती है, तो मत दिखाओ यार। इसीलिए इसी चीज़ की वजह से ना व्लॉग सबसे ज़्यादा रैंक करते हैं, क्योंकि उसमें हमेशा कुछ नया होता है। भले आप डेली व्लॉगिंग कर रहे हो ना, लेकिन फिर भी उसमें आपको कुछ नई वैरायटी मिल जाएगी। नाउ अभी हम मूव करते हैं थोड़ा सा आगे। नीश आप अपनी सिलेक्ट कर लो, उसके अकॉर्डिंग वीडियो बनाओ। ज़्यादा आगे दूर तक मत इतना देखो कि यार क्या होने वाला है क्या नहीं। सेकंड चीज़, आपको इक्विपमेंट पे पैसे स्पेंड नहीं करने हैं। आपका फ़ोन इट्स अ बेस्ट चीज़, लेकिन आपको उसकी ऑडियो क्वालिटी पे खास ध्यान रखना है कि जब भी आप वीडियो बनाओ ना बहुत ही साइलेंट एटमॉस्फेयर पे बनाओ। अभी जैसे कि मैं वीडियो बना रही हूँ, यहाँ पे कोई माइक नहीं है, कुछ नहीं है, मैं अपने फ़ोन से ही बना रही हूँ, थर्टीन प्रो मैक्स से ही बना रही हूँ। यहाँ पे कोई माइक मैंने कुछ भी अटैच नहीं किया है। मेरे पास सब कुछ है लेकिन मैंने अटैच नहीं किया है, क्योंकि एक होता है ना ह्यूमन टेंडेंसी कि हाँ है मेरे पास लेकिन मेरे को लगाना नहीं है, उसके रीज़न की वजह से मैं वीडियो नहीं बना रही हूँ, तो मैं उसको ही स्किप कर डालती हूँ और फिर थोड़ा सा आगे हम वीडियो को लेके चलते हैं। तो यहाँ पे देखो आपको कोई आवाज़ कुछ नहीं दिख रहा होगा क्योंकि घर में कोई नहीं है, सिर्फ और सिर्फ मैं अकेली हूँ और पूरी सारी विंडो सब कुछ मैंने क्लोज कर दिया है ताकि बाहर की कोई भी आवाज़ अंदर ना आए। मतलब आपको एकदम क्लियर वॉइस साउंड रखना है, आपकी साउंड क्वालिटी बहुत अच्छी होनी चाहिए। अगर पिक्चर क्वालिटी अच्छी नहीं है ना तो वो हम एडजस्ट कर सकते हैं, लेकिन साउंड क्वालिटी पे कोई कॉम्प्रोमाइज़ नहीं करना है। ये चीज़ का मस्ट ध्यान रखना है आपको। तो ये हो गई बात वीडियो की और शूटिंग की। अभी हम चलते हैं एडिटिंग पे।
अगर आपको एडिटिंग के फ्री टूल्स चाहिए ना तो मैं ये सजेस्ट करूँगी कि एडोब रश आप डाउनलोड कर लो। वो एक तरीके का प्रीमियम प्रो का जो मोबाइल वर्जन है वो है, लेकिन उसको यूज़ करना ना उसके लिए आपको थोड़ा सा लर्न करना पड़ेगा। तो बेसिक में मैं सजेस्ट करूँगी कि इन शॉर्ट है या तो फिर आप कोई आई मूवी है, जैसे आप आईफोन यूज़ करते हो, तो इस तरीके के फ्री सॉफ्टवेयर यूज़ करो। इन शॉर्ट बहुत ही अच्छा बेस है कि आप वहाँ पे स्टार्टिंग कर सकते हो। लेकिन मुझे उसमें एक डिसएडवांटेज लगता है कि वो लाइक लैंडस्केप मोड में नहीं आता है, तो मुझे उतना एडिटिंग करना उसमें नहीं मज़ा आता है। इसलिए अगर आप पैसे स्पेंड करना नहीं भी चाहते हो ना तो क्रैक वर्जन पावर डायरेक्टर का या तो फिर काइन मास्टर के बहुत सारे youtube पे वीडियो है, उसको ज़रा जाके सर्च कर लो, तो वो एक चीज़ हो सकती है। उसके बाद आते हैं हम पिक्चर पे। आपने वीडियो बना ली, उसकी एडिटिंग कर दी, उसके बाद आपको टैग टाइटल तो करना पड़ेगा ना। तो उसके लिए ना सबसे बेस्ट चीज़ है आपके दिमाग में जो भी टाइटल आता है, जो भी, ऐसा नहीं है कि उसको एसईओ में कैसे देखना है या तो फिर हमारा पिक्चर एसईओ थंबनेल है या नहीं, हमारा वॉइस जो है एसईओ कंप्लीट बेस पे है या नहीं, हमारे वीडियो को कितने रैंक मिलेंगे, उन सबको भूल जाओ। बिगिनर लेवल पे आपको सिर्फ और सिर्फ यही ध्यान देना है कि आपके कंटेंट में कुछ क्वालिटी हो, सेकंड चीज़ आपका जो कंटेंट है उससे पब्लिक बोर ना हो, और थर्ड चीज़ आपके वॉइस कम्प्लीटली क्लियर होना चाहिए, और फोर्थ चीज़ कि आप कंसिस्टेंट रहो। तो ये चार चीज़ों को अगर आप अच्छे तरीके से मैनेज करोगे ना तो वो कम्प्लीटली आपकी YouTube चैनल कंप्लीट ग्रो करने वाली है। तो डोंट वरी, इतना ज़्यादा सोचो मत। तो सबसे पहले आपको टैग टाइटल और वो सब की नीड होगी, तो उसके लिए ना आपके दिमाग में जो भी आ, आता है लाइक टैग या टाइटल जो भी आपको देना है, आपको टाइटल क्या देना है, आपको टैग क्या देना है, आपको डिस्क्रिप्शन में क्या एक्सप्लेन करना है, तो मैं सजेस्ट करूंगी कि आप वीड आई क्यू डाउनलोड कर दो या तो फिर ट्यूब बडी डाउनलोड कर दो। उसका फ्री वर्जन में से भी आप बहुत सारे फ़ायदे उठा सकते हो। ऐसा नहीं है कि आपको पैसे स्पेंड करने हैं, उसका फ्री वर्जन में भी आप हाफ यूज़ कर लो तो भी बहुत अच्छा है। तो एक वीड आई क्यू है और ट्यूब बडी है, इसे यूज़ करो अपने टैग टाइटल के। और चौथी चीज़ है कि आपको थंबनेल बनानी पड़ेगी, जो कि हम वीडियो जहाँ पे भी देखते हैं उसके ऊपर जो फोटो लगी होती है उसे थंबनेल कहते हैं। तो थंबनेल आपको बनानी पड़ेगी। तो थंबनेल के लिए मैं सजेस्ट करूँगी कैनवा सबसे बेस्ट है, उसमें आप कुछ भी एडिटिंग कर सकते हो बहुत ही अच्छे तरीके से। अगर आपको कैनवा पे यूज़ इतना अच्छा नहीं हो रहा है तो आप पिक्चर पिक्सार्ट का भी यूज़ कर सकते हो, क्योंकि फ़ोन में कैनवा इतना ज़्यादा इफेक्ट नहीं देता है। आप कैनवा की जगह पे पिक्सार्ट का यूज़ कर सकते हो, वो भी बहुत ही अच्छा एडिटिंग सॉफ्टवेयर है, फ़ोटोज़ के लिए तो बेस्ट है। मैं अभी तक लाइक चार दिन पहले तक मैं पिक्सार्ट ही यूज़ करती थी, अब मैं कैनवा पे स्विच हुई हूँ क्योंकि मेरे पास उसका प्रो वर्जन है और उसमें बहुत सारे फ़ायदे हैं। अगर आपको जानना है कि कैनवा प्रो में क्या क्या डिफरेंट है तो ज़रूर मुझे कमेंट करके बताना, हम पूरा डिटेल में आपके साथ मैं शेयर करूँगी।
तो ये हो गई थंबनेल की बात। और अभी रही शेड्यूलिंग की बात, तो शेड्यूल आप वीडियो को अपलोड करके शेड्यूल करके रख दो। मैं सजेस्ट करूँगी कि आप वीक के जो भी सारे वीडियो है ना उसको सबको अपलोड करके रख दो और शेड्यूल करके रख दो, ताकि एक वीक तक ना आप रिलैक्स रहो और वो अपने टाइम टू टाइम अकॉर्डिंगली वो अपलोड होते जाए और आपको स्ट्रेस लेने की इतनी जल्दी ना रहे। इन सारी चीज़ों में ना आपका एक भी रुपया स्पेंड नहीं होने वाला है। फ़ोन आपके पास है और ट्राइपॉड और ये सब के तो जुगाड़ भाई साहब हो ही जाते हैं, आपको अच्छी तरीके से पता है कि उसके जुगाड़ कैसे होते हैं। अगर जुगाड़ नहीं भी करना है ना तो वन थाउजेंड रुपीज़ का एक अच्छा सा ट्राइपॉड बाय कर लो, वो बहुत आपके काम में आने वाला है। ज़्यादा पैसे मत स्पेंड करो स्टार्टिंग में, जब तक आपकी चैनल मोनेटाइज ना हो जाए तब तक। उसके बाद आप आसानी से अपने पैसे को स्पेंड कर सकते हो, उसमें से ही बाय करो जो कि आपकी इनकम आ रही है। इन सारी चीज़ों में ना मैं आपको एक बोनस टिप देना चाहती हूँ, कंसिस्टेंसी इज़ अ की। अगर आप कंसिस्टेंट रहते हो तो एक साल में नहीं, दो साल में, तीन साल में आपकी यूट्यूब चैनल डेफिनेटली वर्क करेगी ही करेगी। मेरी यूट्यूब चैनल तीन चार साल बाद वर्क की है। कभी-कभी ना किसी किसी लोगों के नसीब अच्छे होते हैं जो एक ही साल में हो जाते हैं, किसी के बुरे होते हैं हमारे जैसों के जो पाँच साल में होते हैं। तो ऐसा नहीं है कि आपको सक्सेस नहीं मिलने वाली है, लेकिन आपको उस पर फोकस रहना पड़ेगा और उसके लिए मेहनत करनी पड़ेगी। ज़्यादा सोचना बंद करके यूट्यूब चैनल स्टार्ट कर दो अगर नहीं है तो, और अगर है ना तो इन चीज़ों को देख के आप ज़रूर से थोड़ा सा मोटिवेट होंगे और आप अपने वीडियो बनाना शुरू कर देंगे। तो कैसा लगा आपको मेरा ये वीडियो मुझे नीचे कमेंट करके ज़रूर से बताना। तो चलिए मिलता है ऐसे ही कुछ इंपॉर्टेंट टॉपिक के साथ next time. Till then bye bye, see you and take care.